hello friends welcome to ns classes my name is Neetu और हम यहां पर स्टार्ट करें डेटा स्ट्रक्चर तो मैं आपको बता दू कि यहां पर हम डेटा स्ट्रक्चर के टॉप जो most important 100 questions है वो डिसकस करने वाले हैं जो कि आपके computer science के exam में आपको देखने को मिलेंगे करेंगे ताकि आपको एक्जाम में उसको कवर अप करने में help मिल सके exam के point of view से काफी जदा important होंगे और वो 100 questions आपको बहुत अच्छे से करने हैं ठीक है अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लो और लाइक कर दो शेयर कर दो अपने फ्रिंट के साथ जो भी computer science की अपने प्रिंट कर रहे हैं तीजीटी-पीजीटी तीचर बनना चाहते हैं किसी भी exam के लिए प्रिपरिशन कर रहे हैं computer science से तो आप उसको शेयर कर सकते हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो प्लस कमेंट करके आप पूट सकते हो और बल अइकन को प्रेस कर सकते हो ता जिनका टारगेट है नेट क्लियर करनेका उनके लिए पी कुछिन काफी जादी इंपॉर्टन है यह बाई मिस्टेक मुझे से 19 हो गया यह पर 20 हाई गया टिक है जो भी कंपेटिटिव एक्जाम की प्रप्रप्रिशन कर रहे हैं जितने भी पिजटी एक्जाम है लाइक आपका NVS हो गया KVS हो गया DSS भी हो गया जितने भी TET exam है Army Public School हो गया सबके लिए जो कोशन है वो खाफी सते इंपॉर्टन है बढ़ेवकिंट कराई मौल करें मौल करते हैं कौशन स्टार्ट करते हैं first question देखो Which of the following is the level of implementation of data structure data structure जब आप implement कराते हो कौन कौन से level यूज करते हो इन यूज देख लेते हैं कौन कौन से level यूज करेंगे abstract, application level, implementation level लिया तो जब हम data structure को implement करवाते हैं तो हम सभी इसके अंदर यूस करते हैं तो अब्स्टेक लेवल से भी implement करवाते हैं अप्लिकेशन लेवल से भी तो यह पर जो इस cancer आजाएगा वोडी आजाएगा यह नहीं कि all of these नेक्स्ट कोशन देखो इसको यह पर एक प्लेन मोड में कर देते हैं ताकि कोई नोटिफिकेशन नाए बार-बार सेकंड कोशन देखो what is the output of the following program यह प्रोग्राम दे रखा है और आपको इसके output बताने है include iso stream.h वो एड प्रिंट प्रिंट करवा रहे हैं जिसमें static int s की value है 1 और s को हम क्या करवा रहे है अर लास्ट में क्या करवा रहे हैं हम तीनों को एड प्रिंट करवा रहे हैं तो यहां पर यह हमें क्या प्रोवाइड करेगा एड वन वन करते जाएंगे तो यहां से हमें मिल जाएगा 2 3 4 तो 2 3 4 प्रिंट करवा देगा तो यह option है वह आपका करेक्ट होगा next question देखो which other foreign word is used to declare the header file जब आप header file को use करते हो declare करवाते हो तो आप कौन सा use करते हो तो आप क्या use करोगे hash include stdo.h यह आपकी C++ की header file है जब भी आप header file use करते हो तो आप किसका use करवाते हो तो क्या declare करवाते हो include का next question देखो which of the following header file is required for creating and reading data files तो अगर आप iostream.h की use करते हो तो वो input output के लिए होती है तो यह पर यह पर यह पर यह output के लिए है यह input के लिए है तो इसने बोला है कि data create करवाना और data को read करवाना तो read करवाने के लिए आस ती स्टे लिंख्री आप करते हों तो जो स्टे करने के लिंख करने के लिए बांटर कराते हैं तो महा बहुत蛀्री और श्रुरिया is true about binary search tree, binary search tree के बारे में कौन सा जो है, वो true है, तो binary search tree के में आपको बता दू कि आपकी एक root node होती है, आपका एक left part होता है, और एक आपका right part होता है, जो left part होता है, वो root node से क्या होता है, small होता है, और जो right part होता है, वो root node से क्या होता है, बड़ा होता है, यानि कि greater than होता है तो अब option देख लो first option बोल रहा है कि key of every node of right sub tree of greater than the root right sub tree मैंने बताया आपको root होगी left part होगा right part होगा right part होगा root node से क्या होगा greater than than बोल रहा है the option देखो every node in left sub tree जब left part की बात करेंगे of tree is less than key root root से क्या होगा root node से क्या होगा root node से क्या होगी बड़ी होगी तो यहां पर इसका answer आजाएगा both of them are true तो दोनों ही option जो है तो यहां पर जो answer आजाएगा seven question देखो destination statement for go to label is identified by what label कॉन सा label यूज करोगा जब आप go to statement लगाते है उसके बाद आप यह वाला label यूज करते हो तो यहां पर आजाएगा eight question देखो which of the following is true about the characteristics of abstract data type abstract data type में कॉन सी statement or characteristic true है first बोल रहा है export a type export करता है type को तो बिल्कुल true है second option बोल रहा है export a set of operation type को भी करता है set of operation को भी करता है तो यहां पर दोनों यह option जो है वो आपके true हो जाएंगे तो c option जो है वो correct होगा ninth question देखो the difference between linear array and record is linear array and record में क्या difference होता है वो देख लो array is suitable for homogenous array क्या होता है हो दो तरह होते है homogenous होता है heterogeneous होता है homogenous होता है same data type पे apply करते है heterogeneous होता है different different data type पे apply होता है but the data item in record may have different data type तो यह बोल रहा है linear there are record में अप अलग अलग data type को record करते हो एसा तो निया कि same record को ही आप store करवा जा रहे हो different different data अप क्या करते हो इसमें different different type का data होता है record अंदर और अरे क्या होता है linear array क्या होग आपका homogeneous होता है तो first जो है वो true हो गया second देखो in a record there may not be natural ordering in opposed to linear linear array का मतलब होता है कि बिल्कुल sequence में है natural ordering है जो आया जैसे आया उसको order कर दिया लेकिन जो आपका record होता है वो natural ordering नहीं होती है तो D option भी आपका क्या हो जाएगा true हो जाएगा record record जो होगा वो hierarchical structure होगा पर जो linear array होगा वो hierarchical structure नहीं होगा तो तीनो ही option जो है वो true है तो यहां पर जो अगर answer की बात करें तो D option भी आपका correct होगा यानि कि all of these जो है यहां पर इसका answer होगा तो D option correct है 10 question देखो in a stack the data item placed on the stack first stack में क्या करते हूँ अप data item जो place करते हो first में तो क्या होता है stack की मैं आपको बता दू क्या होता है first and last out जो पहले आया है वो last में जाएगा जैसे यहां पर 1 आया फिर 2 आया तो यह बोल रहा है कि जो item पहले आया है उसका क्या होगा तो the last item to be removed जो पहले आया था उसको हम क्या करेंगे बिल्कुल last में remove करवाएंगे तो यहां पर A option हो रहा है the first data item to be removed जो पहले आया है वो पहले तो जाएगा नहीं जो last में आया है वो पहले जा सकता है कर यह last item पूछता तो यहां पर इसका answer A होता C बोल रहा है given an index 0 तो यहां तो कुछ है नहीं पर not given is index number यह भी नहीं है तो यहां पर B option जो है इसका correct जाएगा क्यों फर्स्ट में आया है वो लास्ट में जाएगा next question देखो 11 question which keyword can be used in template template में आप कौनसा keyword यूज कर बाते हो तो आप class भी यूज करते हो template में और type name यूज करोगे तो यहां पर C option जो है वो अपका correct जाएगा जाएगा यूज की बहुत हैंड यूज करेगा 12 question देखो the best data structure to check whether an arithmetic expression has balanced parenthesis or not बहुत ही जादे important question है कई बार exam में आया है कि पूछ लेता है कि 12 question है पूछ लेता है अप कौछ लेता है arithmetic expression को आप कौनसे data structure से कर सकते हो तो arithmetic expression के लिए और parenthesis को balance रखने के लिए सबसे बैस हो होता है वो stack होता है ठीके तो B option जो है वो आपका correct हो जाएगा 13 question है को which of the following application may use a stack कौनसा यूज होता है सबसे बहले A option parenthesis balancing program बिल्कुल सही है क्योंकि last question में आपने देखा था कि parenthesis को balance करने के लिए stack यूज करवाते हैं और किसलिए करवाते हैं 1 second और क्या था 13 question था parenthesis को करवाने के लिए stack of local variable at a time ठीक है और syntax analyzer for a compiler तो कई बहर question पूछ लेता है कि syntax analyzer में stack हो होता है क्यों use करेंगे तो syntax analyzer में stack होगा तो यह question भी direct आजाता है तो यहाँ पर जो इसकी application है तीनों ही stack की application है तो d option जो है वो आपका correct हो जाएगा 14 question देखो which data structure is used in breath for search of graph to hold in important question is breath for search वो किसलिए use करवाते हो breath for search वो आप क्यों में use करवाते हो एक आता है depth for search depth first search यह किसमें use करोगे यह stack में use करोगे तो दोनों ही question आते है depth भी पूछ लेता है कई वार breath भी पूछ लेता है breath आप क्यों में use करोगे डैप आप stack में use करोगे 15 question देखो अब बाइंडरी विच 20 नोड है इस ब्रांच टोटल जो है वो क्या है 20 है आपको ब्रांच बताने है और चाहल नोड बतानी है तो 20 नोड है तो 20 नोड है तो n-1 हो जाएगा तो 90 ना जाएगा तो 16 question देखो What is a comment in C++? C++ में comment क्या होंगे Comment are part of the source code disregarded by the compiler जो comment होते है वो part होते है source code का जिसमें हम बताते हैं कि इसमें हम यह कर रहे हैं और वो कर रहे हैं तो यह option तो आपका correct हो जाएगा 17 question देखो If we delete 50 अगर मैं इसमें 50 डिलीट कर रही हूँ Binders search tree New binary tree I deleted 50 50 Balance tree Balance tree Here we go, right Left Left Root node 60 20 As it is यहां पर क्या जाएगा आपका क्या था 70 था 90 इस तरीके से वापस से बैलेंस ट्री बन जाएगा तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा 18 कोशन देखो which of the following data structure is not a linear data structure इसमें से कौन सा जो है वो linear data structure नहीं है ठीक है तो दो तरीके के data structure होते हैं आपकी एक linear होता है और non-linear होता है इसमें बोला है नोट लिनियर अनिक नोट लिनियर बताना है यहां पर ना ट्री दे रखने है ना ग्राफ दे रखने है यह तो सारे ही linear है तो यह तो होगा नहीं तो यहां पर to binary search ट्रिविप 20 चला करेंगे क्या लिधा है करेंगे Q serve as a major role in Q serve as a major role in Regersion Regersion What do you use in Regersion Simulation of arbitrary linked list Simulation of limited resource allocation If you have limited resource It is very important This question has come many times in exam C option will correct 3D1 question C++ If a is less than 10 If a value is less than 10 4 i is equal to 0 i is less than 10 i++ Count is less than i See here a value is 10 and i value is 0 and then we are doing it and last i count Okay So here In this program there is an error so here D option correct 22 question EOF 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 लीनियर रीसर्च, लीनियर सर्च और क्वाडिक सर्च ठीक है तो इस टाइब की फाइल को हम इस टाइब की सर्च को क्या कहेंगे लीनियर सर्च तो यह उप्षिन जो है वापका करेक्ट हो जाएगा 24 question which operator is having right to left associativity in the following right to left करवा रहे हैं तो हम क्या करवारे हैं इसमें type cast करवा रहे हैं तो d option जो है वह यहां पर आपका correct हो जाएगा 25 question dash is not the component of data structure इसमें से कौन सा जो है वो component नहीं है data structure का operation storage structure algorithm सारे ही जो है वो इसके structure है तो यहां पर जो इसका answer आजाएगा 26 question Merge short makes two recursive call which statement is true after then recursive call finish but before the merge step तो first बोले है the area element from a hip B option बोले है element in each half of the area is sorted amongst themselves तो बिल्कुल सही है Merge short क्या करवाता है पहले क्या करवा रहे हैं सबको अलग अलग में divide कर देगा जैसे चार है 5 10 6 और 9 सबको पहले अलग अलग करेगा फिर इन दो में से देखेगा इन दो में से देखेगा इस तरीके से हम स्टैप बाई स्टैप मर्जिय करवाते चलते हैं तो इस दो स्टैप होएं तो यानि कि हाफ फैरे जो है वो सौट हो गया बागी जो है वो बचा हुआ है तो बी ऑप्शन जो है वो यहां पर आपका करेक्ट हो जाएगा सब्सकता है भी यहां नहीं दो समय है शौट्रण थाउग्रीपशन अचला ब्राइटलं प्राइटलों मिश्जिक नहीं तो Ah अगर data element 1000 से जादा हो जाते हैं तो binary search algorithm जो है वो sufficient नहीं रहता है तो D option जो है वो आपका यहां पर correct हो जाएगा 29 question देखो which of the following operation can be performed on data structure मतलब कौन सा जो operation है वो हम perform करेंगे data structure के ऊपर data organize करना assess करना technique को manipulate करवाना selection for information तो आपका D option जो है वो correct हो जाएगा all of the above ठीक है 30 question देखो link list can be used to implement link list जो है वो आप किस लिए use करते हो stack और Q के लिए बिल्कु ही use करते हैं link list लिए link list के तुर हम stack को भी implement करवा सकते हैं Q को भी implementation करवा सकते हैं तो यहां पर जो है वो आपका C option जो है वो correct हो जाएगा stack भी हम implement करवाते हैं Q को भी 31 देखो where does the execution of the program start मतलब जहां पर अपर प्रिग्राम को execute करवा रहे हो तो उसको आप क्या कहोगे ठीक है when new data are to be inserted into a data structure तो आप नया data जो है वो insert करवा रहे हो data structure के अंदर but there is no available space लेकिन आपके पास कोई space नहीं है तो इस situation में आप क्या करोगे जैसे आपके पास यह है यह है यहां पर जैसे इतनी ही requirement थी 1 2 3 तीक है और जितना भी space है वो full हो जुक है अप क्या करवा रहे है आप इसमें और 5 नंबर जो है वो add करवाना चाहते हो लेकिन क्या है ज तो यह आता है कि जैसे आपका यह data structure है अगर बोले कि इसमें से इसको कुछ delete करवाना है और इसमें इक भी data है ही नहीं मतलब कुछ पढ़ा ही नहीं पहले सही खाली है इसको delete करवाना है तो इस condition को क्या बोलेंगे under flow अगर full है और add करवाना है तो overflow अगर खाली है डिलीट कर अगर बोले करवाना है तो under flow अगर यह आपको आपको यह को यह दोनों question समझ में आए होंगे तो यहां पर इसको insert कर वाना है तो यह कौनसी condition हो जाएगी over flow 33 question देखो which of the following data structure is most efficient in term of both space and time to reverse a string reverse करवानी है string को as a time or space में space के according कौन सबसे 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 अधा efficient है तो आप stack का use stack जो होता है वो सबसे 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 sufficient होता है जब आपको क्या करवाना है string को reverse करवाना है तो यहाँ पर आपका B option जो है वो correct हो जाए 34 question देखो which of the following data structure is most efficient in term यह तो हो गया तो यहाँ पर इसका answer क्या है B 35 देखो stack is also card है first in last out, last in first out first in first out, first come first out first in first out तो आपका Q हो गया last in first out आपका stack हो गया first in last out AB सही जो पहले आएगा वो last में जाएगा जो last में आएगा वो पहले जाएगा but अगर दोनों ही दे रखे हैं तो last in first out जो है आप करोगी 36 question देखो array or best data structure array जो होता है वो best होता है किसके लिए जो भी relatedly permanent collection होता है data को इसको गर हमें collect करवाना है data को जो भी permanent data उसके लिए जो array है वो सबसे ज्यादा useful है तो यहां पर आपका a option जो हो correct होचाएगा 37 देखो infix notation for the post fix ठीक है आपको infix notation बनानी है post fix दे रखे तो अब इसको हम solve करके देख लेते है abc plus multiply d और divide ठीक है divide दे रखा है तो कैसे इसको solve out करेंगे इसको देखेंगे abc plus है तो यानि कि b plus ही हो जाएगा ठीक है इसके बाद देखो multiply है multiply यहां जाएगा post fix क्या होता है last operator होता है तो यहां पर यह क्या जाएगा a multiply b plus c इसके बाद क्या है d divide है तो यहां पर divide आजाएगा d जो है यहां पर आजाएगा तो यानि कि a option आपका correct हो जाएगा 38 देखो when is insertion short is a good choice for sorting an array insertion short जो होता है वो good choice होता है array को sort करने के लिए तो option देख लेते हैं कि सबसे जादा जो है वो किस पे suit करता है each component of the array requires a large amount of memory each component of array requires small amount of memory array has only few items out of place तो कुछ items होते हैं array में out of place बाकी सबसाही होते हैं तो उसकेस में insertion short सबसे अच्छा होता है तो यहां पर c option जो है वो आपका correct हो जाएगा 39 देखो insert operation on a queue has to be done after testing मतलब तेस्ट करवाने के बाद क्या करवारे हो आप insert करवारे हो क्योंकि अंदर मतलब अल्लडी full है क्यों और आप में उसमें क्या करवारे हो insert करवारे हो तो वही condition आगी जो लास्ट मेंने question पढ़ाता है उस condition को आप क्या कहोगे overflow की condition ठीक है 40 question देखो what is the mean by template parameter मतलब इसमें से जो इसका meaning है template parameter का वो क्या होता है it can be used to pass a type of argument it can be used to evaluate a type it can no return type none of the about तो यहाँ पे a option जो है वो इसका correct हो जाएगा sorry it can be used to pass a type as argument तो यहाँ पे a option जो है वो correct हो जाएगा 41 देखो what is the output of the program इस प्रोग्राम के output क्या होगी iostream.at int max int a & int b और यहाँ पे इसने क्या करवा दिया int i & j करवा दिया call करवा रहे हैं हम यहाँ पे और last में max करवा रहे हैं i & j ठीक है तो maximum value क्या है 7 है तो यहाँ पे 7 जो है वो प्रिंट हो जाएगा तो आपका b option जो है वो correct होगा 42 देखो recursive procedure is implement using बहुत ही पहले भी आया था और मैंने बताय था कि recursive करना हो पेरंथेस को check करना हो उस के स्रिंग को reverse करवाना हो उन सब केस में हम किसका use करवाते है stack का तो यहाँ पे c option जो है वो आपका correct हो जाएगा 43 देखो stack का note भी use stack जो है वो कांसे में use नहीं करते हैं arithmetic expression in postfix बिलकुल करते हैं implement recursion बिलकुल करते हैं convert a given arithmetic expression in fix from equivalent postfix बिलकुल करते हैं allocate resources like CPU by the operating system तो ऐसा कुछ काम जो है वो इसका नहीं होता है यह तो process management का इन सब का काम है operating system के अंदर operating system के functioning है तो यहाँ पे जो है यहाँ पे d option जो है वो यूज हो जागा क्योंकि इन तीनों के लिए हम stack का use करते हैं 44 देखो he is given a tree तीक है यह tree दे रखाया और पूछाए कि कौन सा tree है को देखो a इसके नोड है कि कितनी है 2 a всё c कितनी कितनी कोड़ है 2 d e d के कितनी नोड़ है f & g हर एक जीरो नोड है या मतलब और किसी की भी esper pro नहीं है तो आजाएगा ए ओप्शन जो है वह आपका करेक्ट होगा 45 कोशन देखो विच ओद फॉर्टिंग अलगर्थम यूजर रिकर्जन मतलब रिकर्जन यूज करने के लिए मतलब करके आप कौन सा अलगर्थम यूज करोगे तो हम हिप शोट यूज करवाते हैं मतलब इंप्लीमेंट करवा सकते हैं हिप शोट और मर्शोट जो होता है वह यूसफुल है इस कंपेर टो इंसर्शन तो इसकी कॉंपलेक्सिटी बहुत जादा हाई हो जाती है तो बी ऑप्शन जो है वह आपका करेक्ट हो जाएगा ठीक है 47 कोशन देखो इन दा गीवन बाइनरी सर्श्ट्री वी वांट टो इंसर्ट 18 वाट विल बिद करेक्ट पोजिशन अगर आपको 18 करना है बाइनरी सर्श्ट्री मैंने आपको बजाया था कि क्या होगा सबाइनरी सर्श्ट्री मैंने तर्शे सर्श्ट्री वान सर्श्ट परस बाइनरी सर्श्ट्री मैंने बिद क Bennu 22 से बड़ा है या चोटा है तो 22 के कहा जाएगा लेफ्ट में जाएगा तो यहां पर लेफ्ट चायल्ड ओफ नोड लेबल 22 बतलब 22 की जो लेफ्ट चायल्ड होगी वाक्त वो क्या बनेगी 18 बनेगी तो यहां पर इसका C option जो है वो करेक्ट होगा 48 कोशन देखो इनने link list and element can be inserted to or deleted form ठीक इन link list में क्या करवा रहे हो element को insert करवा रहे हो और delete करवा रहे हो तो front of list हो सकती है and हो सकती है middle हो सकती है कहीं से भी delete करवा सकते हैं तो यहां पर D option जो है वो आपका correct हो जाएगा 49 कोशन देखो match करना है base address of array मतलब array का जो base address वो क्या होता है address होता है first element of the array तो P का हो जाएगा 4 next पोल रहा है the term push and pop is related to one structure is sorted push and pop कहां पे होते हैं आपके stack के अंदर होते हैं तो Q जो है one हो जाएगा merging sequence merging sequence क्या हो जाएगा combine करना होता है data structure को दो या दो से जाते हैं मैं अभी आपको बताया कि पहले हम जरी देरे करके merge करते हैं और swap करते हुए जाते हैं ठीक है तो R का second हो गया और link list क्या होती है एक data structure होती है जिसमें group of nodes होती है जो एक दूसरे से represent करवाती है तो S का third हो गया तो आपका आपका जाएगा P का 4 Q का 1 और R का second S का third ठीक है तो यह option जो है अपका B option है तो B option जो है वह आपका correct हो जाएगा 50 question देखो last question stack are used in select stack किसले यूज करते हैं compiler parsing में यूज करवाते हैं memory management में के यूज करवाते हैं तो both end भी जो है इसका correct answer हो जाएगा तो I hope आपको 50 questions समझ में आयोंगे इन 50 questions में अगर आपको कोई भी doubt है अगर आपको कुछ भी पूछना है तो आप comment करके पूछ सकते हो यह जो था वह आपका data section का part 1 था next part में आपके 50 आप 50 से जादा question जो है वो discuss होंगे और I hope आपको इन question में clear out होंगे इसे ही questions जो है वो एक्जाम में आते हैं इनी questions related जो है वो questions बनते हैं तो फिर में लेंगे नेक्स टुडिया में तब तक के लिए bye and thank you पूछ सकते हैं